नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज दिव्य जीवन सौरभ का चौथा और अंतिम भाग संक्षेप में आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इस महान पुस्तक के रचनाकार हैं श्री स्वामी शिवानंद जी। गीता के अनुसार बाह्य जगत के किसी रूप पर ध्यान न देकर स्वयं अपने ऊपर कठोर निगरानी रखना ही जीवन है। शोक का कारण भ्रम है। द्वंद्वों की लीला के प्रति आपके अति संवेदनशील होने से ही शोक प्रकट होता है, जबकि आप अवस्था त्रय के साक्षी हैं। मृत्यु परिवर्तन मात्र है। योगी का कौशल कर्म को योग में रूपांतरित करने की उसकी क्षमता है। श्री कृष्ण जिस महान कर्म कौशल की चर्चा करते हैं, उसका आधार समत्व है, जो स्वयं योग से अभिन्न है। पाषाण हृदय, क्रूरता तथा पाशविकता जिसका दुर्योधन प्रतीक था, और अनुचित सहानुभूति अथवा अतीव भीरुता, जो कि दुर्बलता के अतिरिक्त अन्य कुछ नहीं है, ये दोनों ही धर्म के शत्रु हैं। ज्ञान के मध्यम मार्ग का अनुसरण करें, जैसा कि माँ मनुस्मर युद्धाय च। मेरा चिंतन करो और स्वकर्तव्य कर्म का पालन करो में कहा गया है। योगी होने का अभिप्राय है परमात्मा में निरंतर वास करना और मनुष्य मात्र के साथ शांतिपूर्वक रहना। योग परमात्मा से मिलन है।
कर्म योग का अर्थ है निष्काम सेवा का पथ। भक्ति योग का अर्थ है अनन्य भक्ति अर्थात प्रेम का पथ। राजयोग का अर्थ है आत्मसंयम का पथ। ज्ञान योग का अर्थ है विवेक का पथ। कर्म योग इच्छा शक्ति का उपभोग। ज्ञान योग तर्क और बुद्धि का उपयोग तथा भक्ति योग भावनाओं का उपयोग है। इच्छा ईश्वर के प्रति पूर्ण समर्पण भाव से सभी प्रवृत्तियों को पवित्र बनाती है। बुद्धि ईश्वर की महिमा और ऐश्वर्य का साक्षात्कार करती है। भावना दिव्य आनंदातिरेक का आनंद अनुभव करती है। मन में तीन दोष हैं, मल, विक्षेप और आवरण। मल को कर्म योग के अभ्यास द्वारा दूर करना चाहिए। विक्षेप को उपासना द्वारा निवारण करना चाहिए तथा आवरण को ज्ञान योग के अभ्यास से विदीर्ण करना चाहिए। आत्म साक्षात्कार तभी संभव है। योगी के पास आचार्य शंकर का सिर अर्थात बुद्धि, बुद्ध का हृदय अर्थात भावना तथा जनक का हाथ अर्थात कर्म होना चाहिए। सभी प्राणियों में एक ही आत्मा का दर्शन करना ज्ञान है। आत्मा से प्रेम करना भक्ति है तथा आत्मा की सेवा करना कर्म है। वेदांत दर्शन अभय का प्रतिपादन करता है, क्योंकि जीव ब्रह्म ही है। अनात्म पदार्थ दर्पण की तरह है, जो आत्मा को यथार्थ रूप में प्रतिबिंबित करता है, जिससे हमें उसका बोध हो सके। बुराई भी भलाई का एक दर्पण है। अज्ञानी पुरुषों की सभा में साधु संतों की विद्यमानता का बोध सहज ही हो जाता है।
अशुभ द्वारा प्रतिबिंबित शुभ के दर्शन करना सीखें और कहें, अशुभ शुभ का और नश्वर पदार्थ अविनाशी सत्ता का मुझे स्मरण कराने के लिए विद्यमान है। वस्तुतः यह विश्व एक दर्पण है जो हमें ईश्वर का स्मरण कराता है। काया रहित तथा काम रहित आत्मा पर सतत चिंतन द्वारा देहाध्यास और काम भाव को नष्ट कर डालें। कार्य करते समय मन को आत्मा पर केंद्रित करें। धन्यवाद। नमस्कार। पिछले अंक को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के रूप में दे रहा हूँ। धन्यवाद।